साबित होगा। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर, कथनों में पर विचार करें। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं। पहला कथन है आपका कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह चौरासी द्वारा कंपनी के कार्यों, कंपनी के कार्यों पर ब्रिटिश सरकार का पूर्ण नियंत्रण स्थापित हो गया। तो ये कथन जो है आपका सही है, ठीक है। दूसरा कथन की यदि बात करें, दूसरे कथन की, तो इस एक्ट के तहत मद्रास और बंबई के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। तो दूसरा कथन आपका गलत है, पहला सही है, दूसरा गलत है, तो केवल पहला मतलब ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए सत्रह सौ चौरासी पिट्स इंडिया एक्ट के तहत कंपनी के कार्यों प्रशासन पर ब्रिटिश सरकार का पूर्ण नियंत्रण स्थापित हुआ। इस एक्ट में पहली बार कंपनी शासित क्षेत्र को ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया। वहीं जो दूसरा वाला कथन है, ये सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पदनाम दिया गया और इस व्यवस्था के तहत मद्रास और बंबई के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन एक भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल तथा भारत का प्रथम वायसराय था? ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा, ठीक है। यहाँ पे ब्रिटिश साम्राज्य या क्राउन की बात नहीं कर रहे हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल तथा भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग था, क्योंकि इसके बाद जो हो, होता है आपका अठारह सौ अट्ठावन का जो अधिनियम आता है, भारत शासन अधिनियम, इसके द्वारा कंपनी का शासन समाप्त कर दिया गया था, भारत का शासन प्रत्यक्ष रूप से महारानी के अधीन अर्थात क्राउन के अधीन हो जाता है। तो उसमें लॉर्ड कैनिंग कंपनी द्वारा नियुक्त भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था, जिसका कार्यकाल अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ अड़सठ तक था, सॉरी अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ अट्ठावन, एटीन फिफ्टी एट तक था। तथा गवर्नर जनरल के रूप में, गवर्नर जनरल के रूप में जो है ये वायसराय के रूप में आपका फिर बासठ तक कार्य करता है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को गठित अंतरिम सरकार के संबंध में निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा या से सही सुमेलित है? मंत्री और मंत्रालय। तो इसमें आप देखें, लियाकत अली को वित्त दिया गया था, वित्त मंत्रालय। जोगेंद्र नाथ मंडल को जो है रेल मंत्रालय नहीं दिया गया था। अरुणा आसफ अली को रेल मंत्रालय दिया गया था, जबकि जोगेंद्र नाथ मंडल को जो है विधि मंत्रालय दिया गया था, जबकि जगजीवन राम को श्रम, बलदेव सिंह को रक्षा मंत्रालय। अगला है, निम्नलिखित संवैधानिक संवैधानिक संशोधनों में कौन सा या से आठवीं अनुसूची से संबंधित हैं? तो देखिए, इक्कीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा सिंधी को, जो सिंधी भाषा सिंधी को, और इकहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, तीन भाषा कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली तथा बानवे नाइन्टी टूवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जो है अधिनियम दो हज़ार तीन द्वारा बोडो, डोगरी एवं संथाली भाषाओं को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। वर्तमान में आठवीं अनुसूची में कुल बाईस भाषाएं हैं, तो ध्यान रखिएगा। इक्कीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से सिंधी को जोड़ा गया, और इकहत्तरवें के द्वारा तीन भाषाएं कोंकणी, मणिपुर, नेपाली, और जो बानवे नाइन्टी टूवा संविधान संशोधन था इसके माध्यम से तीन भाषाएं बोडो, डोगरी और संथाली, इसलिए डी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि भारतीय संविधान में वर्णित निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रक्रिया को आयरलैंड के संविधान से गृहीत नहीं किया गया, मतलब वहां से नहीं लिया गया है। तो देखिए राज्यसभा, राज्यसभा सदस्यों का निर्वाचन की जो प्रक्रिया है इसको यह जो है किससे लिया गया? भारत शासन अधिनियम से लिया गया है, भारत शासन अधिनियम से लिया गया है। इसके अतिरिक्त थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन करिएगा। देखिए संविधान संशोधन की प्रक्रिया तथा राज्यसभा सदस्यों के का निर्वाचन जो है वो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से गृहीत है। अधिकांश चीज़ें हमने 1935 के अधिनियम से ली है, परंतु कुछ चीज़ें जैसे कि राज्यसभा सदस्यों का निर्वाचन हो गया या, या संविधान संशोधन की प्रक्रिया, ये दोनों ही जो है वो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया, जबकि राज्यसभा में सदस्यों का मनोनयन, राष्ट्रपति का निर्वाचन, निर्वाचन पद्धति और राज्य के नीति निषेध तत्व, ये तीनों जो हैं वो आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। आगे बढ़ते हैं, हड़प्पा काल को निम्नलिखित बस्तियों में से, हड़प्पा काल की निम्नलिखित बस्तियों में से कौन सी एक सतलज नदी के किनारे अवस्थित थी? तो देखिए इसमें से जो रोपड़ है, रोपड़ ये सतलज के किनारे रही है, जबकि हड़प्पा रावी के किनारे, कालीबंगा, घग्गर, लोथल, भोगवा नदी के किनारे। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर आठ, अनुच्छेद नहीं नहीं हाँ सात नंबर क्वेश्चन देखेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर नहीं था? तो चेनाब, झेलम, सिंधु पे था, परंतु गंगा नदी के तट पर नहीं था। अगला है अनुच्छेद 324 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक निर्वाचन भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा संपन्न नहीं कराया जाता है? तो आप देखें पंचायत एवं नगर निगम, नगर निगम निर्वाचन जो है ये राज्य जो निर्वाचन आयोग होता है उसके द्वारा कराया जाता है, जबकि अन्य संसद के सदस्यों का निर्वाचन, राज्य विधानमंडल के सदस्यों का निर्वाचन और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का निर्वाचन ये भारत का निर्वाचन आयोग कराता है। आगे बढ़ते हैं, दो सूचियां दी गई हैं, अनुच्छेद और उससे संबंधित विवरण, इन्हें हमें सुमेलित करना है। तो देखिए तीन सौ इकहत्तर झा, तीन सौ इकहत्तर झा किससे संबंधित? गोवा राज्य के संबंध में विशेष उपबंध, तो ये वन। तीन सौ इकहत्तर जा अरुणाचल प्रदेश के संबंध में विशेष उपबंध दो। तीन सौ इकहत्तर छ ये मिजोरम राज्य के संबंध में विशेष उपबंध है, और तीन सौ इकहत्तर घा में आंध्र प्रदेश के संबंध में विशेष उपबंध है। तो वन टू थ्री फोर सीधे सीधे मैच करेगा ए ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तीन कथन दिए गए हैं, तीन कथन दिए गए हैं, बताना है उपरोक्त कथनों में से कौन सा या से सत्य है। तो पहला कथन देखिए, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, यह कथन सही है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, यह भी कथन सही है। कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में उपराष्ट्रपति अधिकतम छह महीने की अवधि तक कार्य कर सकता है, यह भी सही है। तीन के तीनों कथन यहाँ पर सही है, इसलिए डी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, देखिए संविधान के अनुच्छेद 63 के अनुसार भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, ऐसा प्रावधान किया गया है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन यहाँ पर दिए गए हैं, दो कथन दिए गए हैं, बताना है इसमें से सत्य कौन सा है। पहला, अनुच्छेद 61 में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। तो ये कथन जो है आपका सही है। दूसरा, अनुच्छेद इकसठ वन के तहत राष्ट्रपति पर साबित कदाचार या सिद्ध असमर्थता के आधार पर ही महाभियोग चलाया जा सकता है। तो देखिए, नहीं, ये कथन गलत है, क्योंकि अनुच्छेद सिक्सटी वन वन के तहत जो है राष्ट्रपति पर संविधान के अतिक्रमण के आधार पर, संविधान के अतिक्रमण के आधार पर ही महाभियोग चलाया जा सकता है। तो यहाँ पर पहला कथन गलत है, पहला सही है, दूसरा गलत है, इसलिए ए बी ऑप्शन हो जाएगा केवल वन। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन मौलिक कर्तव्यों के संबंध में, मौलिक कर्तव्यों के संबंध में सत्य नहीं है? यह मूल संविधान का हिस्सा नहीं, मौलिक कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से जोड़ा गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। ठीक है, तो ये मूल संविधान का भाग नहीं रहा है, तो इस चीज को याद रखिएगा। तो यहाँ पर पहला वाला कौन सा सत्य नहीं है बताना है, ए ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा, जबकि अन्य ये संविधान के भाग चार का में वर्णित है, ये सोवियत संघ के संविधान से प्रेरित है। छियासवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया, तो ये तीनों के तीनों सही हैं। आगे बढ़ते हैं। सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय द्वारा जारी किस रिट का उद्देश्य अधीनस्थ न्यायालयों में लंबित मुकदमों को तेजी से निपटाने हेतु उन्हें वरिष्ठ न्यायालयों में भेजने से संबंधित है? तो जो उत्प्रेषण होता है, उत्प्रेषण इससे संबंधित है। उत्प्रेषण, देखिए, सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय द्वारा जारी उत्प्रेषण रिट का उद्देश्य अधीनस्थ न्यायालयों में लंबित मुकदमों को तेजी से निपटाने हेतु उन्हें वरिष्ठ न्यायालयों में भेजना, भेजने से है। मौलिक अधिकारों को परिवर्तित कराने हेतु संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के तहत सर्वोच्च न्यायालय को पांच प्रकार के रिट जारी करने की शक्ति प्रदान की गई। कौन से पांच हैं? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार परीक्षा। अगला प्रश्न है कि अनुच्छेद 312 के अनुसार राज्यसभा द्वारा अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन किया जाता है। कैसे किया जाता है? दो तिहाई बहुमत के द्वारा, दो तिहाई बहुमत के माध्यम से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक नीति निषेध तत्वों के अंतर्गत शामिल नहीं है? तो पहला, कुछ दशाओं में काम, शिक्षा एवं लोक सहायता का अधिकार, ये बिल्कुल है। किसके तहत? आर्टिकल 41 के तहत। ठीक है, दूसरा, दूसरा जो है 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के बालकों हेतु शिक्षा का उपबंध, यह जो है यह किसके तहत आता है? एक सेकंड, 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के बालकों हेतु शिक्षा का उपबंध जो है ये नीति निषेध सिद्धांत में नहीं आता, क्योंकि नीति निषेध सिद्धांत में जो आर्टिकल 45 है वो कहता है कि 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए प्रारंभिक बाल्यावस्था देखरेख एवं शिक्षा का उपबंध किया गया है। तो 45 के तहत ये आता है। 6 से 14 वाला जो है ये आपका बाद में जोड़ा गया है और ये मूल अधिकार में चला जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका बी वाला सही नहीं है। लोक स्वास्थ्य में सुधार का, सुधार का राज्य का कर्तव्य है, ये आपका आता है आर्टिकल 47 के तहत। नीति निषेध तत्व है। नीति निषेध सिद्धांत जो है वो आर्टिकल 36 से लेके आर्टिकल इक्यावन, थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन तक है भाग चार के तहत। वहीं पर्यावरण का संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन्य जीवों की रक्षा, ये आपका आता है आर्टिकल 48 का के तहत। आगे बढ़ते हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन और कारण वाला है। अभिकथन है कि महान्यायवादी सरकार का पूर्णकालिक विधि परामर्शी होता है, विधि परामर्शी होता है। तो ये कथन सही नहीं, क्योंकि पूर्णकालिक नहीं होता है। कारण इसका पारिश्रमिक पारिश्रमिक जो है राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित होता है, ये सही है। तो यहाँ पर कथन गलत है, कारण सही है। ग्यारहवीं अनुसूची में वर्णित कुल कितने विषयों पर पंचायतों को कानून बनाने की शक्ति प्रदान की गई है? तो कुल उनतीस विषयों पर, उनतीस विषयों पर बनाने की शक्ति दी गई है। किसी एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है, यह वर्णित है। किस आर्टिकल में वर्णित है? तो ये 153 में, 153 में ऐसा बताया गया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19। सल्तनत काल में बरीदे मुमालिक, सल्तनत काल में बरीदे मुमालिक गुप्तचर कौन था? तो ये गुप्तचर विभाग का प्रमुख था, गुप्तचर विभाग का प्रमुख था। जबकि राजकीय पत्राचार विभाग का जो प्रमुख था वो दीवान इंशा था। अश्वशाला का जो प्रमुख था वो अमीरे आखुर था, अमीरे आखुर। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग सही सुमेलित नहीं है पुस्तक और उसके लेखक में? तो देखिए इसमें कौन सा सही नहीं है। देखिए शाहनामा फिरदौसी की है, शाहनामा फिरदौसी की है, श्री कृष्ण विजय मालाधर बसु की है, तहकीक ए हिंद अलबरूनी की है, रेहला जो है ये इबन बतूता की है, उतबी की नहीं है। रेहला इबन बतूता की, उतबी की जो है किताब उल यामनी है, किताब उल यामनी है। तो यहाँ पे डी वाला सही नहीं है। अगला है निम्नलिखित प्रमुख स्थापत्यों में से किस एक का निर्माण शाहजहां द्वारा नहीं कराया गया, शाहजहां द्वारा नहीं कराया गया था। तो देखिए इसके द्वारा ताजमहल बनवाया गया, लाल किला बनवाया गया शाहजहां के द्वारा। आगरा फोर्ट जो है ये अकबर ने बनवाया था, आगरा फोर्ट अकबर ने बनाया था, जामा मस्जिद शाहजहां ने बनवाया था, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखिए आगरा फोर्ट अकबर का। आगे बढ़ते हैं, निम्न पर विचार कीजिए। यहाँ पे चार चीजें दी गई, चार संस्थाएं दी गई हैं। इन संस्थाओं की स्थापना का सही काल कालानु कालक्रम बताना। देखिए इन चारों में सबसे पहले आपका the the servant of India society, the servant of India society, इसकी स्थापना होती है 1905 में, सबसे पहले हो गया। फिर सोशल सर्विस लीग 1911 में, स्वराज पार्टी, स्वराज पार्टी 1923 में, नौजवान सभा 1926 में। तो आपका सबसे पहले तीन हो जाएगा, फिर वन, फिर two, three one two four, three one two four अर्थात बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला है जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच हेतु कांग्रेस द्वारा किसकी अध्यक्षता में तहकीक तहकीकात कमेटी का गठन किया गया? तो इसकी अध्यक्षता मदन मोहन मालवीय ने की थी, मदन मोहन मालवीय ने की थी। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस, ट्वेंटी फोर नंबर देखते हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन कारण वाला प्रश्न है। कथन है या अभिकथन है कि चार्ल्स मेटकाफ का समाचार को समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है, सही बात है। कारण मेटकाफ ने liberation of the Indian press act लागू करवाया था, ये कथन भी सही है। तो दोनों कथन सही हैं और एक दूसरे की व्याख्या कर रहे हैं, मतलब कारण कथन की व्याख्या कर रहा है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, दो सूचियां हैं, पत्र पत्रिकाएं और लेखक और संपादक, इन्हें हमें सुमेलित करना है। तो ग्लिम्पेस, ग्लिम्पेज ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, यह पुस्तक जवाहरलाल नेहरू की है, तो वन से मिलाइए। Hints for self culture, hints for self culture Lala Hardayal की है, दो से मिलाइए। A nation in a making, a nation in a making ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी के, चार से मिलाइए। हमदर्द मोहम्मद अली की है, इसको तीन से मिला दीजिए, तो one two four three, one two four three, B option हो जाएगा। अगला है, पवनार आंदोलन को लोकप्रिय रूप से जाना जाता है। पवनार आंदोलन को लोकप्रिय रूप से जाना जाता है कैसे? व्यक्तिगत सत्याग्रह के आंदोलन के रूप में। देखिए, गांधी जी द्वारा 17 अक्टूबर 1940 को पवनार में व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया गया था। पवनार आंदोलन या व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे, दूसरे जवाहरलाल नेहरू तथा तीसरे ब्रह्मदत्त थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए बताना है, इसमें से सत्य कथन या कथनों का हमें चयन करना है। तो देखिए, पहला, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के पश्चात पेशवा के वंशानुगत को पद को समाप्त कर दिया गया था। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो है आपका 1817 से 1819 के मध्य में लड़ा गया और ये कथन सही है। दूसरा, पेशवा बाजीराव द्वितीय अंतिम पेशवा थे। पेशवा बाजीराव द्वितीय अंतिम पेशवा थे, ये भी कथन सही, दो के दोनों कथन सही, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, विजयनगर साम्राज्य में आने वाले प्रमुख विदेशी यात्री तथा तत्कालीन शासकों के युग्मों में से युग्मों में कौन सा या से सही सुमेलित है यात्री और शासक? तो देखिए, निकोलो कोंटी, निकोलो कोंटी देवराय प्रथम के समय में आया था, नूनीज अच्युत राय के समय में आया था, डोमिंगो पायस कृष्णदेव राय के समय में आया था। तीन के तीनों सही है यहाँ पर, तो उपयुक्त सभी डी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? तो आप इसमें देखें, लोएस पठार, लोएस पठार कहाँ पे है? चीन में है। पोटा, पोटावर पठार पाकिस्तान में है, शान पठार म्यांमार में है, सभी के सभी सुमेलित हैं, तो डी ऑप्शन। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में निम्नलिखित में से किसने वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से इस्तीफा दे दिया था? तो शंकर नायर ने। किसने दिया था? शंकर नायर ने दिया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो होता है 13 अप्रैल 1919 को हुआ था और इसी घटना के विरोध में महात्मा गांधी ने कैसरे हिंद की तथा जमनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि लौटा दी थी। अफ्रीका महाद्वीप के किस देश को तिल ताड़ पाल्म ऑयल का, का देश कहा जाता है? तो इसमें किसको कहा जाता है? तो ये आपका नाइजीरिया है, नाइजीरिया को कहा जाता है, ठीक है। नाइजीरिया के दक्षिण में गिनी की खाड़ी है और यह अटलांटिक महासागर का एक कोना है। अबुजा नाइजीरिया की राजधानी है। तो 31 का सी हो गया। 32 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। 32 नंबर क्वेश्चन है कि अफ्रीका महाद्वीप की निम्नलिखित दो नदियों के संबंध में कौन सा या से कथन सत्य है? तो दो कथन दिए गए हैं दो नदियों के बारे में। तो यहाँ पर देखिए, पहला, लिम्पोपो नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, गलत है। लिम्पोपी नदी जो है मकर रेखा को दो बार काटती है। दूसरा, कांगो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, नहीं, कांगो नदी जो है विषुवत रेखा को दो बार काटती है, ये उल्टा लिखा हुआ है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन कोई सही नहीं है। अगला है अर्जेंटीना में स्थित चाको का चाको का मैदान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये कपास उत्पादन के लिए, चाको का मैदान जो है वो कपास उत्पादन के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। अर्जेंटीना दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का दूसरा सबसे बड़ा देश है और यहाँ यहाँ उत्तम शीतोष्ण घासभूमि पंपास पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, दक्षिणी अल्पास पर्वत श्रेणी का, दक्षिणी अल्पास पर्वत श्रेणी कहाँ अवस्थित है? तो ये आपका न्यूजीलैंड में, दक्षिणी अल्पास पर्वत श्रेणी न्यूजीलैंड में स्थित है। इसकी सर्वोच्च चोटी माउंट कुक है। न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन भी कहा जाता है। आगे चलते हैं, कथन कारण का प्रश्न है। अभिकथन है कि अभिकथन है उत्तरी गोलार्ध में तापमान विषमताएं अधिक प्राप्त होती हैं, सही है। कारण उत्तरी गोलार्ध में जल भाग की अधिकता है, जल भाग की अधिकता है। तो देखिए ये सही है। तो उत्तरी गोलार्ध में तापमान विषमताएं अधिक प्राप्त होती हैं क्योंकि उत्तरी गोलार्ध में जल भाग की अधिकता है। तो यहाँ पे कथन कारण सही है और व्याख्या भी हो रहा है। आगे चलते हैं, अगला अगला है थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन। देखिए क्षोभ मंडल के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सत्य है, ये हमें बताना है। पहला, संवहन धाराएं इसी मंडल पाई जाती हैं, सही है। जेट स्ट्रीम क्षोभ मंडल में ही प्रवाहित होती है, ये भी सही है। क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत है जिसे ट्रोपोस्फीयर कहते हैं, ठीक है, जिसे ट्रोपोस्फीयर कहा जाता है। तो ये आपका कथन सही है, दो मतलब सभी कथन सही हैं, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, दो कथन दिए गए हैं, बताना है असत्य कथन या कथनों पर विचार करना है। तो देखिए पहला, विषुवत रेखा पर कोरियोलिस बल का प्रभाव अधिकतम होता है। विषुवत रेखा पर देखिए विषुवत रेखा पर अधिक होता है और ध्रुवों पर शून्य हो जाता है। तो पहला कथन सही, ध्रुवों पर कोरियोलिस बल का प्रभाव शून्य होता है, दो के दोनों कथन सही। असत्य बताना है, कोई असत्य नहीं है, इसलिए बी ऑप्शन। नीचे अगला प्रश्न जो है कथन कारण का है, तो अभिकथन दिया गया है। अभिकथन है कि चिनुक को हिमभक्षी हिमभक्षी पवन भी कहा जाता है, सही है। कारण, यह पवन शीतकाल के अधिकतर समय में बर्फ को पिघलाकर चारागाहों को पशुओं हित उपयोगी बनाए रखती है। तो कथन कारण दोनों ही यहाँ पर सही है। और यह जो है रॉकी पर्वत के पूर्वी ढाल के सहारे चलने वाली एक गर्म एवं शुष्क पवन होती है। तो कथन कारण सही, व्याख्या भी हो रही है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है हिमालय का निम्नलिखित में से कौन सा प्रादेशिक विभाग सिंधु एवं सतलज नदियों के मध्य अवस्थित है? हिमालय का निम्नलिखित में से कौन सा प्रादेशिक विभाग सिंधु एवं सतलज नदियों के मध्य अवस्थित है? तो इसके मध्य पंजाब हिमालय, कौन सा है? पंजाब हिमालय। इसकी लंबाई लगभग 500 किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर 40 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 है आपका, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अन्नामुड़ी स्थित है कहाँ पर? तो अन्नामुड़ी जो है अन्नामलाई पहाड़ी, अन्नामलाई, अन्नामलाई की पहाड़ी पर अवस्थित है। तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अन्नामुड़ी अन्नामलाई की पहाड़ी पहाड़ी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर है। नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोदा बेटा है, दोदा बेट्टा। यूरोप के कौन से दो देश मिलकर आइबेरिया कहलाते हैं? आई वेरिया कहलाते हैं। कौन से दो देश हैं? तो आपके स्पेन एवं पुर्तगाल मिलकर, स्पेन और पुर्तगाल मिलकर के आइबेरिया कहलाते हैं। ध्यान रखिएगा, स्पेन और पुर्तगाल ये दोनों सटे हुए देश हैं। ये यूरोप महाद्वीप के सबसे बड़े प्रायद्वीपों में स्कैंडिनेविया, आइबेरिया, बाल्कन एवं पेनाइन है। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण तथा सुरक्षा संबंधी अधिकारों का उल्लेख किसमें किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद 29 में, आर्टिकल 29 में, ए ऑप्शन हो जाएगा। जबकि अनुच्छेद 30 के तहत शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों को अधिकार प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है कि कथन कारण का प्रश्न है, अभिकथन है। अभिकथन दिया गया है आपका कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को राष्ट्रपति द्वारा किसी भी समय पदच्युत किया जा सकता नहीं, ये कथन गलत है। कारण नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ये तो सही है, परंतु कथन गलत है। देखिए, यद्यपि इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, परंतु उसे उसी रीति सिद्ध कदाचार एवं असमर्थता के आधार पर संसद के दोनों सदनों के के समावेदन पर हटाया जा सकता है, जिस प्रकार से उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है। तो इसलिए कथन जो है गलत है, कारण सही है, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं। 44 क्या है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए, बताना इनमें से सत्य या सत्य कथन, सत्य कथन या कथनों पर विचार करना है। पहला, उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश बनने हेतु न्यूनतम आयु सीमा का निर्धारण नहीं किया गया, यह कथन सही है। अवकाश प्राप्ति के पश्चात उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश भारत के किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकता है, ये दो के दोनों कथन पूर्णतः सत्य हैं, तो इसलिए सी ऑप्शन। राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का वर्णन किस अनुच्छेद के अंतर किया गया है, अंतर्गत किया गया है? तो इसका वर्णन जो है अनुच्छेद दो में किया गया, अनुच्छेद दो में। इस परिषद का प्रमुख कार्य केंद्र एवं राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करना। इसकी स्थापना पहली बार वर्ष 1990 में हुई थी। अनुच्छेद 315(2 के तहत दो या अधिक राज्यों के लिए संयुक्त आयोग की व्यवस्था की गई। अनुच्छेद 315(2 के तहत दो या अधिक राज्यों के लिए संयुक्त आयोग की व्यवस्था की गई। संयुक्त लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति की जाती है किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है प्रमुख संप्रदाय और उसके संस्थापक में? देखिए, आजीवक संप्रदाय के मक्खली गोस्वाल, बरकरी के नामदेव, धरकरी के रामदास, रामावत संप्रदाय के जो हैं संस्थापक कौन थे? रामानंद थे। कौन थे? रामानंद थे। जबकि रामानुज जो थे वो श्री वैष्णव संप्रदाय के संस्थापक थे। तो यहाँ पर डी वाला सही नहीं है, रामावत के रामानंद होंगे, जबकि रामानुज जो है श्री वैष्णव के। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक फफूंदी फफूंद जनित रोग नहीं है? कौन सा एक फफूंद जनित रोग नहीं है? देखिए, दमा, एथलीट फूट और गंजापन, ये फफूंद से होता है, फंगस इन्फेक्शन से होता है। जबकि आपका खसरा जो है, खसरा ये विषाणु जनित रोग है, वायरस से फैलता है। इसका वाहक पैरामिक्सो विषाणु है, पैरामिक्सो विषाणु है, ठीक है।
यह त्वचा को प्रभावित करता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं। 49 क्या है? औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड BIFR का गठन वर्ष 1981 में किया गया था। इसका उद्देश्य था, इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य जीर्ण उद्योगों का पुनरुत्थान करना था, जीर्ण उद्योगों का पुनरुत्थान करना था। यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो तीन कथन दिए गए, इनमें से सत्य कौन से ये हमें बताने हैं। तो देखिए, भारत में सर्वाधिक जोतों की संख्या सीमांत प्रकार की है, जिनके पास दो एकड़ से कम भूमि है। अगला, हरित क्रांति का प्रारंभ तृतीय पंचवर्षीय योजना से माना जाता है, यह कथन भी सही है। भारतीय हीरा संस्थान सूरत में स्थापित है, यह भी सही है। तीन के तीनों कथन सही है, डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा एक अमीनो अम्ल प्रोटीन की प्रचुरता वाले खाद्य पदार्थों में उपस्थित, अमीनो अम्ल प्रोटीन की प्रचुरता वाले खाद्य पदार्थों में उपस्थित होता है, तो कौन सा है? टायरोसिन। अमीनो अम्ल टायरोसिन प्रोटीन की प्रचुरता वाले खाद्य पदार्थों में उपस्थित होता है। टायरोसिन की कमी से व्यक्ति स्वयं को दुखी एवं सुस्त महसूस करता है, तो ए ऑप्शन। अगला है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है विटामिन और उसके रासायनिक नामों में? देखिए, विटामिन बी फाइव को पेंटा, पेंटाथेनिक अम्ल कहते हैं, विटामिन बी नाइन को फोलिक अम्ल कहते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहते हैं, कोबाल कोबालामिन कहते हैं, और विटामिन बी टू को जो है वो फिलोक्विनोन नहीं कहते हैं, राइबोफ्लेविन कहते हैं। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं, जबकि विटामिन के को फिलोक्विनोन कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही नहीं है। निम्नलिखित में से किस एक नदी का उद्गम स्थल मैकाल पठार नहीं है? मैकाल पठार नहीं है तो गोदावरी। देखिए, मैकाल पठार छत्तीसगढ़ में स्थित है। इसके पश्चिमी भाग से नर्मदा, इसके पश्चिमी भाग से नर्मदा, उत्तरी भाग से सोन नदी तथा दक्षिणी भाग से महानदी निकलती है। ध्यान रखिएगा, पश्चिमी भाग से नर्मदा निकलती है, उत्तरी भाग से सोन निकलती है, दक्षिणी भाग से महानदी निकलती है। और प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी गोदावरी है, जिसका उद्गम स्थल महाराष्ट्र का नासिक का जिला है। आगे चलते हैं, नीचे दो कथन दिए गए, कथन कारण का प्रश्न है। तो देखिए, अभी कथन दिया गया है कि कान, नाक एवं गले के डॉक्टरों द्वारा उत्तल दर्पण का विशेष रूप से प्रयोग किया जाता है, यह कथन गलत है। कान, नाक एवं गले के डॉक्टरों द्वारा अवतल दर्पण का, ठीक है, अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, कॉनकेव मिरर का, ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर का नहीं, कॉनकेव मिरर का। तो पहला गलत हो गया। कारण उत्तल उत्तल दर्पण पास स्थित वस्तुओं का बड़ा प्रतिबिंब करता है। उत्तल दर्पण जो है पास स्थित वस्तुओं का बड़ा दर्पण करता है, ये सही है। जबकि जो अवतल दर्पण होता है, अवतल दर्पण से अधिकांशतः वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पर कथन गलत है, कारण सही है, तो ए ऑप्शन, डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है?
प्रमुख स्थल और अवस्थित में। तो देखिए, ओपेरा हाउस सिडनी में है, काबा मक्का में है, ग्रैंड कैनॉन आरिजोना में है, Arizona USA, market Merdeka palace, Merdeka palace जो है इंडोनेशिया के जकार्ता में है, इंडोनेशिया के जकार्ता में है, ना कि मिस्र में। अगला कथन कारण का प्रश्न है, अभिकथन दिया गया है, अभिकथन है कि आर्गन गैस विद्युत बल्बों में भरी जाती है। आर्गन गैस जो है विद्युत बल्बों में भरी जाती है, कथन सही है। कारण इसकी उपस्थिति से तंतु का जीवन काल बढ़ जाता है। कथन कारण दोनों ही सही है और व्याख्या भी हो रही है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। देखिए आर्गन गैस को सुस्त गैस भी कहा जाता है। अगला है, अगला क्वेश्चन है 57 नंबर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, दो कथन दिए गए हैं। सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश एवं उष्मा का स्रोत नाभिकीय संलयन है, कथन सही है। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पर आधारित है, ये भी सही है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा, एक और दो दोनों। अगला है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए हैं, सत्य या कथन या कथनों को हमें चयन करना है। पहला, स्थलीय स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में जीवभार का पिरामिड सीधा होता है। स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में जीवभार का पिरामिड क्या होता है? सीधा होता है, तो ऐसे होता है पिरामिड, ठीक है। दूसरा, घास के मैदान में जीवभार का पिरामिड सीधा होता है। एक जलीय पारिस्थितिकी तंत्र तालाब में जीवभार का पिरामिड उल्टा होता है। इस प्रकार से तीन के तीनों कथन सही हैं। किसी भी राज्य की विधानसभा में अधिकतम 500 एवं न्यूनतम 60 सदस्य हो सकते हैं। किसी भी राज्य की विधानसभा में अधिकतम 500 एवं न्यूनतम 60 सदस्य हो सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन से राज्य इसके अपवाद हैं? कौन से अपवाद हैं? तो देखिए, गोवा, मिजोरम और सिक्किम। गोवा, मिजोरम, सिक्किम। कैसे, इसको भी देख लीजिए। तो ये गोवा में 40 है, मिजोरम में 40 है, सिक्किम में 32 है, ठीक। तो one two three A option. निम्नलिखित में से कौन सा या से वे भारत की संचित निधि पर भारित हैं? तो देखिए कौन सा है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की पेंशन, राष्ट्रपति का वेतन, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पेंशन, ये सभी के सभी संचित भारत के संचित निधि पर। देखिए उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीशों की पेंशन होती है वो भारत की संचित निधि पर, जबकि इनका वेतन जो होता है वो राज्य की संचित निधि पर होता है, ठीक है। तो यहाँ वन टू थ्री ठीक ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं। सल्तनत काल के निम्नलिखित प्रशासनिक विभागों में से कौन सा एक फिरोज शाह तुगलक से संबंधित नहीं है? तो देखिए दीवाने बंदगान, दीवाने बंदगान, दीवाने कोही नहीं, दीवाने बंदगान, दारुल सफा और दीवाने इस्तिहाक, ये फिरोज शाह तुगलक से संबंधित है। जबकि दीवाने कोही जो है, जो कृषि विभाग से संबंधित है, ये मोहम्मद बिन तुगलक के समय का है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? मत और उसके संस्थापक।
तो देखिए विशिष्टाद्वैतवाद, विशिष्टाद्वैतवाद रामानुजाचार्य, द्वैतवाद माधवा मध्वाचार्य, शुद्धाद्वैतवाद वल्लभाचार्य, ये सभी के सभी सुमेलित हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, दो कथन दिए गए हैं, बताना इनमें से सत्य कथन या कथनों का हमें चयन करना है। मार्कंडेश्वर मंदिर को विदर्भ का खजुराहो भी कहा जाता है। मार्क मार्कंडेश्वर मंदिर को विदर्भ का खजुराहो भी कहा जाता है, ये कथन आपका सही है। यह मंदिर गुजरात के द्वारका जिले में स्थित है नहीं, यह मंदिर महाराष्ट्र के गढ़चिरौली जिले में बैनगंगा नदी के तट पर अवस्थित है। तो यहाँ पर पहला कथन सही है, दूसरा गलत है, बी ऑप्शन हो जाएगा। मध्य भारत में स्थित निम्नलिखित पहाड़ियों में से, मध्य भारत में स्थित निम्नलिखित पहाड़ियों में से कौन सी एक सबसे पूर्व में स्थित है? तो देखिए देखिए यदि मध्य भारत में स्थित, मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व की तरफ क्रम लगाएं, पश्चिम से इधर आपका वेस्ट हो जाएगा, इधर आपका ईस्ट हो जाएगा। पश्चिम से पूर्व की यदि चलें तो सबसे पश्चिम में आपका कौन सा आएगा? सतपुड़ा आएगा, फिर महादेव आएगा, फिर मैकाल आएगा और फिर सबसे पूर्व में छोटा नागपुर। तो सबसे पूर्व की बात करें तो छोटा नागपुर हो जाएगा, डी ऑप्शन। एक सेकेंड, आगे चलते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? कोयला क्षेत्र और अवस्थिति। देखिए तलचर तल तलचिर महानदी घाटी में, कर्णपुरा दामोदर घाटी, सिंगरेनी गोदावरी घाटी, सिंगरौली जो है ये नर्मदा घाटी में नहीं है, सिंगरौली आपका मध्य प्रदेश में सोन नदी की घाटी में अवस्थित है, सोन नदी के। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 66 देखते हैं। निम्न कथनों पर विचार, निम्न पर विचार कीजिए। यहाँ पर चार घटनाक्रम दिए गए हैं, इन उपरोक्त घटनाओं का कालक्रम नीचे दिए कूट की सहायता से हमें चुनना है। तो देखिए इसमें सबसे पहले संथाल विद्रोह होगा। संथाल विद्रोह आपका 1855 से 56, ठीक। फिर पावना विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ तिहत्तर से पचासी तक। फिर ताना भगत आंदोलन 1914 है। फिर आपका एक आंदोलन 1922 है। तो इसमें सबसे पहले संथाल टू हो जाएगा, फिर पावना वन, फिर आपका थ्री, फिर फोर। तो two one three four, two one three four अर्थात डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे तीन कथन दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा या से सत्य है। तो देखिए मोरीबंद डेल्टा बंगाल डेल्टा का उपविभाग है, सही है। टेलीग्राफिक पठार उत्तर अटलांटिक कटक का हिस्सा है, ये भी सही है। मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण कहलाता है। मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण कहलाता है। ये तीन के तीनों कथन यहाँ पर सत्य हैं, इसलिए one two three D option. अगला है कथन कारण का प्रश्न है। अभिकथन दिया गया है कि सुई चुभाने पर मस्तिष्क दर्द महसूस नहीं करता। सुई चुभाने पर मस्तिष्क दर्द महसूस नहीं करता, यदि मस्तिष्क में आप सुई चुभाएंगे तो।
ये सही है, कारण क्योंकि मस्तिष्क में दर्द ग्राहिकाओं ग्राहिकाओं का जो होता है अभाव होता है। तो यहाँ पर कथन कारण दोनों सही हैं और व्याख्या भी हो रहा है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 69 देखते हैं। निम्नलिखित में से किस एक को फल शर्करा भी कहा जाता है? फल शर्करा भी कहा जाता है, फ्रूट शुगर, इंग्लिश में कहते हैं फ्रूट शुगर भी कहा जाता है। तो किसे कहते हैं? फ्रक्टोज को। ध्यान रखिएगा, फ्रक्टोज को फल शर्करा या फ्रूट शुगर भी कहते हैं। फ्रक्टोज फलों के मीठे स्वाद का कारण होता है। यह एक मोनोसेक्राइड होता है, पॉलीसेक्राइड नहीं होता, ये मोनोसेक्राइड होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला सत्तर नंबर क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या सत्य कथन है? तो दो कथन दिए गए हैं। तो देखिए, पहला, ये वन भूमध्य रेखा के आसपास विस्तृत हैं, कथन सही है। इन वनों में पृथ्वी के सभी पारिस्थितिक तंत्रों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। इन वनों में पृथ्वी के सभी पारिस्थितिक तंत्रों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। ये दो के दोनों कथन यहाँ पर सही हैं, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोगों ने सत्तर प्रश्न देखे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मफलर से तात्पर्य क्या है? ग्रीन मफलर से तात्पर्य है ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करने वाले हरे पौधे। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करने वाले हरे पौधे, इनमें ध्वनि तरंगों को अवशोषित करने की क्षमता होती है। बेरी बेरी एक पोषण संबंधी विकार है जो होता है किसकी वजह से? तो बेरी बेरी रोग जो होता है थायमिन की कमी से, थायमिन की कमी से होता है। देखिए, विटामिन बी टू को रिबोफ्लेविन के नाम से जाना जाता है और थायमिन को विटामिन बी वन के नाम से जानते हैं। ध्यान रखिएगा, थायमिन विटामिन बी वन होता है, जबकि रिबोफ्लेविन जो होता है विटामिन बी टू होता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है प्रमुख संस्थान और उनकी अवस्थित के मामले में? देखिए यहाँ पर राष्ट्रीय मानसिक राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान सिकंदराबाद में है, ये सही है। राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान देहरादून में, ये भी सही है। राष्ट्रीय अस्थि रोग विकलांग संस्थान कोलकाता में है, ये भी सही है। तीन के तीनों सही हैं, इसलिए one two three D option हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 74। निम्नलिखित पर विचार करें, निम्नलिखित पर विचार करें। तीन संस्थाओं के नाम दिए गए हैं और हमें इन संस्थाओं की स्थापना का सही क्रम के साथ मतलब बताना है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हिंदू कॉलेज जो कि कोलकाता में स्थापित होता है, हिंदू कॉलेज कोलकाता, ये उन ये आपकी स्थापना होती है 1817 में, 1817 में। फिर दिल्ली कॉलेज की स्थापना होती है, दिल्ली कॉलेज की स्थापना 1824 में। फिर आपका मेयो कॉलेज अजमेर में 1875 में। तो आपका क्या हो जाएगा, three one two, three one two अर्थात बी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन हो गया। अगला है 75 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं और इनमें बताना है कौन सा कथन या कथन जो है वो सत्य है।
अमलैंड शब्द का अर्थ होता है नगर का प्रतिवेशी, अर्थात आसपास का क्षेत्र होता है। तो ये कथन सही है। अमलैंड को हिंटन, हिंटरलैंड भी कहा जाता है, हिंटरलैंड भी कहा जाता है। तो दो के दोनों कथन यहाँ पर सही है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इसमें कथन कारण वाला प्रश्न है। तो देखिए अभिकथन दिया गया है कि शीतल, सॉरी, सिलिकॉन एक अर्धचालक है, सिलिकॉन एक अर्धचालक है, सही है। कारण, कारण क्या बताया गया है? सिलिकॉन की विद्युत चालकता अचालकों की अपेक्षा बहुत अधिक परंतु चालकों की अपेक्षा बहुत कम होती है, इसलिए क्या है, एक अर्धचालक है, सेमीकंडक्टर है। तो यहाँ पे कथन कारण सही और व्याख्या भी हो रही है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 77 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यह है महासागर का वह क्षेत्र जहां गहराई के साथ साथ लवणता जो होती है, सैलिनिटी तीव्र गति से बढ़ती हो, उसे क्या कहता है, वो कहलाता है, वह क्षेत्र आपका हेलोक्लाइन कहलाता है। क्या कहलाता है? हेलोक्लाइन कहलाता है। तो ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, 78 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। 78 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक बंबई त्रिमूर्ति, बंबई त्रिमूर्ति के रूप में नहीं जाने जाते हैं? तो देखिए इसमें आपका केटी तैलंग, फिरोज शाह मेहता और बदरुद्दीन तैयब जी, ये तीनों मिलकर के केटी तैलंग, इसमें देखिए केटी तैलंग, बदरुद्दीन तैयब जी और फिरोज शाह मेहता, इन तीनों ने मिलकर के वर्ष 1885 में, 1885 में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना की थी। इन्हें बम्बई त्रिमूर्ति के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार से जेडी देशमुख इसमें शामिल नहीं है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है चारागाह या हिल स्टेशन और इसकी अवस्थित के बारे में? तो देखिए बन्नी चारागाह गुजरात में है, बागियाल चारागाह उत्तराखंड में है, खज्जियार जो है सिक्किम में नहीं, खज्जियार जो चारागाह है ये सिक्किम में नहीं बल्कि कहाँ पे है, हिमाचल प्रदेश में है, जबकि पहलगाम जम्मू कश्मीर में। आगे बढ़ते हैं, अगला भी कथन कारण का प्रश्न है, कथन कारण का प्रश्न है। तो देखिए अभिकथन दिया गया है सोडियम धातु को केरोसिन तेल में सुरक्षित रखा जाता है, सही है, सोडियम, क्योंकि सोडियम वायु में बहुत क्रियाशील हो जाता है। तो कथन कारण दोनों ही सत्य हैं और व्याख्या भी कर रहा है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो स्थित है, राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो स्थित है, कहाँ पर स्थित है? तो ये नई दिल्ली में, ठीक है, नई दिल्ली में स्थित है। अगला है भाव में भारत में तेल और प्राकृतिक गैस की खोज एवं विकास को आगे बढ़ाने हेतु निम्नलिखित में से किस वर्ष तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग स्थापित किया गया था? तो किस वर्ष किया गया था? 1956 में, 1956 में इसकी स्थापना की गई थी तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग की। आगे बढ़ते हैं, 83 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 83 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है रचना और उसके लेखक में? तो देखिए तबकाते अकबरी, अकबरी निजामुद्दीन ने लिखा था, तारीख यामिनी अल उतबी ने, तारीख फिरोज शाही जियाउद्दीन बर्नी ने, ये सभी के सभी सुमेलित हैं, तो डी ऑप्शन हो जाएगा।
अगला है कथन कारण का प्रश्न है। कथन कारण का प्रश्न है, अभिकथन है कि धन विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रस्तावित किया जा सकता है। धन विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रस्तावित किया जा सकता है, कथन सही है। कारण संविधान का अनुच्छेद 109 एक यह निर्धारित करता है कि धन विधेयक राज्यसभा में पूरा स्थापित नहीं किया जाएगा। तो कथन कारण दोनों सही और व्याख्या भी हो रही है, इसलिए ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 85 देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, बताने में से सत्य कथन कौन से हैं। तो देखिए, मरियाना या चैलेंजर सर्वाधिक गहरी महासागरीय गर्त है, ये कथन आपका सही है। यह प्रशांत महासागर में स्थित है, ये भी सही है, दो के दोनों कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। शाहजहां द्वारा ईरानी फारसी पद्य शैली के किस कवि को राजकवि नियुक्त किया गया? तो किसको नियुक्त किया गया था? कलीम को, ठीक है, कलीम को जो है नियुक्त किया गया था। शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण काल भी कहा जाता है, गोल्डन एज ऑफ आर्किटेक्चर कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 87 देखते हैं। वायुमंडलीय दृष्टि भ्रम मृग मरीचिका की व्याख्या किस एक सिद्धांत के आधार पर की जाती है? किस एक सिद्धांत के आधार पर करते हैं? तो इसकी, इसकी व्याख्या जो है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन कथन दिए गए हैं, उपरोक्त में से बताना है कौन सा या से सत्य कथन है। तो पहला, प्रकाश के रंग का निर्धारण उसकी तरंग दैर्ध्य से होता है, ये बिल्कुल सही कथन है। पराश्रव्य ध्वनियों की आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है, पराश्रव्य ध्वनियों की, ये कथन आपका सही है। तीसरा, ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया द्वारा मिट्टी के घड़े में जल ठंडा रहता है, नहीं, वाष्पीकरण की प्रक्रिया द्वारा ठंडा रहता है, ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया द्वारा नहीं बल्कि वाष्पीकरण की प्रक्रिया द्वारा, इसलिए पहला दूसरा सही, तीसरा गलत है, तो वन टू सही है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। जनसंख्या के पिरामिड में कौन सा समूह कार्यशील जनसंख्या के रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो पंद्रह से चौंसठ वर्ष आयु समूह जो है, पंद्रह से चौंसठ वर्ष आयु समूह कार्यशील जनसंख्या के रूप में वर्गीकृत किया गया है। नब्बे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, लाइकेन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। लाइकेन के संबंध में देखिए, ये वायु प्रदूषण के, ये वायु प्रदूषण के जैव सूचक होते हैं, सही है। यह नगरों के समीप नहीं पाए जाते हैं, यह नगरों के समीप नहीं पाए जाते हैं, दोनों ही कथन सही हैं, क्योंकि नगरों में क्या होते हैं, वायु प्रदूषण ज़्यादा होता है, इसलिए वहां नहीं पाए जाएंगे। तो दो के दोनों कथन सही है, वन टू सी ऑप्शन हो जाएगा। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा द्वारा अधिकतम रोका जा सकता है। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा द्वारा अधिकतम कितने दिन रोका जा सकता है? तो चौदह दिन तक रोका जा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 92 देखते हैं। तो 92 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो कथन दिए गए, बताना सत्य कथन कौन से इसमें। तो देखिए, जैवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशी होता है, वन डायरेक्शन में होता है, ठीक है, सही है। ऊर्जा का प्रवाह अजैविक प्रणाली से जैविक प्रणाली की दिशा में होता है। ऊर्जा का प्रवाह जो है अजैविक प्रणाली से जैविक प्रणाली की दिशा में होता है। दो के दोनों कथन सत्य हैं, सी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
तीन कथन दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा या सही सत्य है। शेख निजामुद्दीन औलिया चिश्ती संप्रदाय के प्रमुख सूफी संत थे, सही है। इनका जन्म बदायूं में हुआ था, ये भी सही है। इन्हें महबूब इलाही भी कहा जाता है, ये भी सही। तीन के तीनों कथन सही है, one two three D option. निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी एक अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है? तो देखिए यहाँ पर कौन सी मूल निवासी नहीं है, तो हालचू, सोमपेन, ओंचे ये यहाँ पर पाई जाती है। परंतु जो आपकी रेंगमा है, रेंगमा एक नागा जनजाति है जो नागालैंड एवं असम में पाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? ये दर्रों के बारे में है, तो कौन सा सही सुमेलित नहीं? देखिए बॉम्बिडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में, नाथुला, नाथुला सिक्किम में है, ना कि मेघालय में, नाथुला सिक्किम में है, तो ध्यान रखिएगा। बी ऑप्शन। जेलेपला सिक्किम में है, मोलिंगला उत्तराखंड में है। निम्नलिखित पर विचार करें, बताना है उपरोक्त तीन बांध है, उपरोक्त में से कौन से चंबल नदी पर स्थित है? कौन से चंबल नदी पर स्थित है? तो यहाँ पे देखिए गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, राणा प्रताप बांध, जवाहर सागर जल विद्युत परियोजना, ये सभी के सभी चंबल नदी पर स्थित हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा वन टू थ्री। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 96, 97 देखते हैं। निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग धब्बा रहित, किस धातु का प्रयोग धब्बा रहित स्टील बनाने हेतु लोहे के साथ होता है? तो देखिए क्रोमियम का उपयोग, क्रोमियम का उपयोग जो है ये देखिए इस धब्बा रहित स्टील बनाने में सामान्यतः क्रोमियम और निकिल दोनों का प्रयोग होता है। तो यहाँ केवल क्रोमियम है तो क्रोमियम सही मानेंगे। अगला है दो सूचियां प्रमुख संस्थान और उनकी अवस्थिति के बारे में, प्रमुख संस्थान और उनकी अवस्थिति के बारे में। तो देखिए केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? हैदराबाद में है। केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान हैदराबाद में है। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान जो है ये जयपुर में है। Central food technology research institute आपका मैसूर में है। और शस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र ये कहाँ पे है? झांसी में है। ठीक है, फिर से देख लीजिए केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान आपका हैदराबाद में है। ठीक है, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान जयपुर में है। Central food technology research institute Mysore में है। शस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र झांसी में है। तो two one four three, two one four three अर्थात ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब यहाँ पे ये आपके जो रीजनिंग के क्वेश्चन है, इन क्वेश्चन प्रश्नों को छोड़ देते हैं, आते हैं 110 नंबर क्वेश्चन पे। ठीक है, 110 नंबर क्वेश्चन है, नहीं 111 नंबर पे। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा एक नगरीय जनसंख्या की दृष्टि से न्यूनतम है? तो देखिए नगरीय जनसंख्या की दृष्टि से कह रहा है, तो इसमें श्रावस्ती जो है नगरीय जनसंख्या की दृष्टि से सबसे न्यूनतम है। यहाँ पर नगरीय जनसंख्या जो है वो अड़तीस हजार छः सौ उनचास है, जबकि अधिकतम नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? गाजियाबाद है। ठीक है, और प्रदेश में नगरीय जनसंख्या का जो प्रतिशत है वो कितना है? बाईस दशमलव तीन प्रतिशत है, ये ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किस एक, एक की स्थापना सबसे बाद में हुई है? निम्नलिखित में से किस एक की स्थापना सबसे बाद में हुई है? तो इसमें देखें भारतीय औद्योगिक वित्त निगम, भारतीय औद्योगिक वित्त निगम की स्थापना 1948 में, 1948 में। ठीक, भारतीय औद्योगिक ऋण एवं निवेश निगम की स्थापना 1955 में, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक आईडीबीआई की स्थापना 1964 में और भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में। तो सबसे पहले किसकी स्थापना हुई? सबसे बाद वाला पूछ रहा है, तो भारतीय औद्योगिक विकास, एक सेकेंड, राष्ट्रीय कृषि, नहीं नहीं एक सेकेंड गड़बड़ हो गया, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में है, ठीक है, सबसे लास्ट में आपका इसी की स्थापना होती है, तो सी वाला नाबार्ड। एक मार्क गुणवत्ता प्रमाणन चिन्हन निम्नलिखित में से किस एक संस्था द्वारा जारी किया जाता है? तो इसे जो है विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय, विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय द्वारा जारी किया जाता है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। भारतीय मानक ब्यूरो भारत का राष्ट्रीय मानक संस्थान है और आईएसआई का निशान इसी संस्था द्वारा जारी किया जाता है, जो आईएसआई का होल मार्क आप देखते हैं। राधा स्वामी पंथ से संबंधित दयालबाग स्थित है कहाँ पर? तो ये आपका आगरा में, कहाँ पर स्थित है? आगरा में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, 115 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 115 नंबर क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के किसी नगर के मेयर के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? देखिए, वह नगर का प्रथम नागरिक होता है, सही है। वह नगर निगम का पदेन सदस्य होता है, सही है। कार्यकारिणी समिति का पदेन सभापति होता है, ये भी सही है। सभी के सभी यहाँ पर सही हैं, डी ऑप्शन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, सत्य कथन या कथनों का की पहचान करना है या चयन करना है। पहला क्वेश्चन, पहला है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी, ये सही है। उत्तर प्रदेश राज्य वित्तीय निगम, वित्तीय निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, ये भी सही है। तो यहाँ पर दो के दोनों सही है, वन टू, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 117 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दो सूचियां हैं, एक वन्य जीव विहार और उनकी अवस्थित, इन्हें हमें सुमेलित करना है। देखिए, पटना वन्यजीव विहार आपका कहाँ पे है? एटा में है। पटना वन्यजीव विहार एटा में। चार से मिलाइए। पार्वती आरंगा कहाँ पे है? गोंडा में। पार्वती आरंगा गोंडा में है। चंद्रप्रभा जो है आपका चंदौली में है और रानीपुर जो है वो बांदा में है, रानीपुर बांदा में है। तो देखिए, पटना एटा में है, पार्वती आरंगा गोंडा में है, चंद्रप्रभा चंदौली में है, रानीपुर बांदा में है। तो four three two one, four three two one A option आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 118 नंबर क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का एकमात्र परमाणु संयंत्र नरोरा किस जिले में स्थित है? तो यह आपका बुलंदशहर में स्थित है। कहाँ पर है? बुलंदशहर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, अगला है 119 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दो कथन दिए, कथन कारण का प्रश्न है, हमें बताना है कौन सा इसमें सत्य है। देखिए, भुगतान संतुलन में, भुगतान संतुलन में मौलिक असंतुलन आने की स्थिति में मुद्रा का अवमूल्यन किया जाता है, सही है। इससे आयात महंगे हो जाते हैं और निर्यात सस्ते हो जाते हैं। इससे आयात जो हैं महंगे हो जाते हैं और निर्यात सस्ते हो जाते हैं, ये कथन आपका सही है।
आयात मतलब जो हम बाहर से मंगाएंगे वो चीज़ें महंगी होंगी और जब हम यहाँ से चीज़ें बेचते हैं वो सस्ती हो जाती हैं। तो लोग जो विदेश, विदेशी हैं वो हमारी चीज़ों को ज़्यादा खरीदेंगे जब सस्ती हो जाएंगी। तो यहाँ पर व्याख्या मतलब दोनों सही है और व्याख्या भी हो रहा है, इसलिए ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 120 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला गोखर पहाड़ पर चट्टानों को काट कर निर्मित 24 तीर्थंकरों की, तीर्थंकरों की प्रतिमाओं हेतु विख्यात है? तो ये है आपका महोबा। कौन सा है? महोबा। देखिए उत्तर प्रदेश का महोबा जिला गोखर पहाड़ पर चट्टानों को काट कर निर्मित 24 तीर्थंकरों की प्रतिमाओं हेतु विख्यात है। जबकि श्रावस्ती जो है तृतीय तीर्थंकर भगवान संभवनाथ, भगवान संभवनाथ मंदिर से संबंधित है। कौशाम्बी में घोषताराम बिहार अवस्थित है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 121 देखते हैं। करंट के क्वेश्चन को देखते हैं अब। जनवरी 2023 में, जनवरी 2023 में भारतीय मूल के किस महामारी रोग विशेषज्ञ को अमेरिका के रोग नियंत्रक, नियंत्रण एवं रोकथाम केंद्र के प्रधान या केंद्र में प्रधान उपनिदेशक नियुक्त किया गया? तो किसे नियुक्त किया गया? नीरो डी शाह को, नीरो डी शाह को। जनवरी 2023 में जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित किस नदी पर बेली सस्पेंशन ब्रिज का उद्घाटन किया गया? तो किस नदी पर? चिनाब नदी पर, ठीक है, चिनाब नदी पर। इसका उद्घाटन जो है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया और यह एक सौ, यह 240 फीट ऊंचा है। इसका निर्माण सड़क, सीमा सड़क संगठन बी आर ओ द्वारा किया गया है। जनवरी दो हज़ार ती-, सॉरी, जनवरी 2023 में जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन स्थल कहाँ पर था? इसका आयोजन जो है भारत के नई दिल्ली में किया गया, भारत के नई दिल्ली में किया गया। यह इस सम्मेलन का ग्यारहवां संस्करण था। कौन सा संस्करण? ग्यारहवां संस्करण था। और इस सम्मेलन का जो विषय था ऊर्जा पारेषण, ऊर्जा पारेषण एक सतत भविष्य के लिए समाधान। ध्यान रखिएगा, ऊर्जा पारेषण एक सतत भविष्य के लिए समाधान, या इंग्लिश में कहें तो energy transition solution for a sustainable tomorrow. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 124 देखते हैं, 124 नंबर देखते हैं। जनवरी 2023 में, जनवरी 2023 में किस भारतीय रेलवे स्टेशन को उच्चतम प्ले-, प्लेटिनम रेटिंग के साथ हरित रेलवे स्टेशन प्रमाण पत्र प्रदान किया गया? विशाखापत्तनम को। किसको? विशाखापत्तनम को, ठीक है। यह प्रमाण पत्र इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा प्रदान किया गया। यह इस स्टेशन को 6 श्रेणियों में कुल 100 में से 82 अंक प्राप्त हुए। आगे बढ़ते हैं, जनवरी 2023 में युवा पेशेवर योजना, युवा पेशेवर योजना का प्रारंभ भारत एवं किस देश के मध्य किया गया? तो इस, इसका प्रारंभ जो है भारत और यूके, यूनाइटेड किंगडम के मध्य में किया गया। इस योजना के तहत 3000 डिग्री धारकों को एक दूसरे के देश में रहने और कार्य करने की अनुमति दी गई है। एस ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, एस ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो है के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। दो कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा सत्य है। जनवरी 2023 में इस शिखर सम्मेलन की प्रथम बैठक का आयोजन पुडुचेरी में किया गया, ये सही है आपका। दूसरा, भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु द्वारा इस सम्मेलन का आयोजन किया गया, ये भी सही है। दो के दोनों कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, जनवरी 2023 में जारी हेनले पासपोर्ट सूचकांक, जनवरी 2023 में जारी हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को इसमें एट्टी फाइववां एट्टी फाइववां स्थान प्राप्त हुआ है और इस सूचकांक में पहले स्थान पर जापान रहा है। जनवरी 2023 में क्रिस हिपकिंस क्रिस हिपकिंस ने किस देश के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो न्यूजीलैंड के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में। इस पद पर उन्होंने जेसिंडा आर्डन का स्थान ग्रहण ग्रहण किया है। जनवरी 2023 में केंद्र सरकार द्वारा प्रारंभ की गई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना का नाम क्या रखा गया है? एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना का नाम जो है वो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना रखा गया है। इस योजना का प्रारंभ 1 जनवरी 2023 को किया गया था। इस एकीकृत योजना में अंत्योदय अन्न योजना तथा प्राथमिक घरेलू योजना का विलय कर दिया गया है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 130 देखते हैं। जनवरी 2023 के मध्य में के सॉरी जनवरी 2023 में मध्य पूर्व के किस देश ने अपना पहला चंद्र रोवर राशिद लॉन्च किया है? तो यह लॉन्च किया है संयुक्त अरब अमीरात ने, ठीक है, चंद्र रोवर राशिद। जनवरी 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 108वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो इसका उद्घाटन महाराष्ट्र के नागपुर में, महाराष्ट्र के नागपुर में किया गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसका आयोजन महाराष्ट्र के नागपुर के राष्ट्र संत तुकडोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय, राष्ट्र संत तुकडोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय में किया गया। इस सम्मेलन की जो मुख्य विषय था या थीम जो थी वह थी महिला विषय वस्तु, महिला सशक्तिकरण के लिए सतत विकास हेतु विज्ञान और प्रौद्योगिकी, महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास हेतु विज्ञान और प्रौद्योगिकी। इंग्लिश में कहें तो science and technology for sustainable development with women inter with women empowerment. आगे बढ़ते हैं, जनवरी 2023 में किस मंत्रालय के तत्वाधान में सत्रहवें भारतीय प्रवासी सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश राज्य के इंदौर शहर में किया गया? तो किसके तत्वाधान में? विदेश मंत्रालय के तत्वाधान में, ठीक है, विदेश मंत्रालय के तत्वाधान में। और सत, ये सत्रहवां था, ठीक है, कहाँ पे हुआ? इंदौर में, जनवरी 2023 में। इसका थीम क्या थी? डायस्पोरा अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार। डायस्पोरा अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार। इंग्लिश में कहें तो diaspora reliable partners for reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. आगे बढ़ते हैं, जनवरी 2023 में आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में राष्ट्रपति भवन के ऐतिहासिक मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अमृत उद्यान कर दिया गया। क्या किया गया है? अमृत उद्यान कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, जनवरी 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा एक यूरोपीय देश यूरोजोन अपनाने वाला बीसवां देश बन गया है? यूरोजोन अपनाने वाला, तो यह है क्रोएशिया। कौन सा देश है? क्रोएशिया है। जनवरी 2023 में निम्नलिखित में से किन दो देशों की सेनाओं के मध्य साइक्लोन वन, साइक्लोन वन नामक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का आयोजन किया गया? तो भारत और मिस्र के मध्य में, भारत और मिस्र की सेनाओं के मध्य में साइक्लोन वन नामक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास आयोजित हुआ। दोनों देशों के मध्य रक्षा सहयोग को बढ़ावा देने के उद्देश्य के साथ इस अभ्यास का आयोजन राजस्थान के जैसलमेर में किया गया। 136 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। जनवरी 2023 में विश्व की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन प्रदर्शनियों में से एक फ्यूटर फी टूर, फितूर या Fitur, F I T U R, Feria international de tourism का आयोजन कहाँ संपन्न हुआ? तो इसका आयोजन जो है आपका स्पेन के मैड्रिड में, स्पेन के मैड्रिड में हुआ। देश विदेश की पर्यटन समेत दस हज़ार से अधिक कंपनियों ने अपनी भागीदारी इसमें दर्ज की। आगे बढ़ते हैं, जनवरी 2023 में बनाए गए राष्ट्रीय युवा महोत्सव के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए हैं, बताना इनमें से कौन सत्य है। इस महोत्सव का आयोजन 12 जनवरी को किया गया, सही है। इस महोत्सव का आयोजन कर्नाटक के हुबली में किया गया, ये भी सही है। इस महोत्सव की थीम थी विकसित युवा विकसित भारत, विकसित युवा विकसित भारत। ये कथन आपका पूरी तरीके से सही है, तीन के तीनों सही है यहाँ पर, तो आपका डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। जनवरी 2023 में कलवारी श्रेणी की किस पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में सम्मिलित किया गया? तो आईएनएस वागीर को, आईएनएस वागीर को शामिल किया गया। इस पनडुब्बी को पश्चिमी नौसेना कमांड में तैनात किया गया है। निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है नवीन पुस्तकें और उनके लेखक में? तो देखिए यहाँ पर now now you breathe Rakhi Kapoor की है, the girls in room 105 Chetan Bhagat की है, विक्ट्री सिटी सलमान रुश्दी की है, अ प्रॉमिस लैंड मानसी गुलाटी नहीं, अ प्रॉमिस लैंड जो है ये आत्मकथा है किसकी? बराक ओबामा की, ठीक है, बराक ओबामा की है। आगे बढ़ते हैं, जनवरी 2023 में देश के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो इसका उद्घाटन उड़ीसा के राउरकेला में, उड़ीसा के राउरकेला में किया गया है। और इस, इस स्टेडियम का नाम क्या रखा गया है? बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम रखा गया है। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।